गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल है जी आप लोग का, बताइए। बढ़िया। ज्योति, जय श्री राम सर जी, जय श्री राम ज्योति। चलिए गुड मॉर्निंग, नमस्कार। कल इकोनॉमिक्स का क्लास नहीं हुआ था। इकोनॉमिक्स का क्लास कल कहाँ करना था जो नहीं हुआ था भाई? मुझसे बात कर रहे हैं या आप लोग आपस में बतिया रहे हैं सुबह सुबह? बताइए, बातें मुझसे हो रही हैं। सुनिए, हम लोग काफी पीछे चल रहे हैं, ठीक। महाजनपद आज होना चाहिए था, लेकिन आज महाजनपद ना होकर के क्या हो रहा है, उत्तर वैद-, वैदिक काल ही हो रहा है। तो क्योंकि आप लोग को पता है दो दिन का क्लास जा चुका है, एक क्लास मेरे कारण, एक क्लास पीसीआर टीम के कारण, ठीक है। <clears throat> तो टेलीग्राम पर दे दीजिए, कल साइंस का क्लास नहीं हुआ था। क्या बात, आप लोग का इतना स्पीड में ऊपर जाता है ना कमेंट कि मुझे समझ में भी नहीं आता है। यहीं पर पीडीएफ दीजिए, हाँ भी हम पीडीएफ से ही पढ़ा देंगे ताकि जल्दी से ख़त्म हो जाए, और एक बार जब शेड्यूल में आ जाएंगे तब बिना पीडीएफ के पढ़ाएंगे। अच्छा, आप लोग के लिए एक सूचना है, देखिए यहाँ पे अभी थोड़ा सा बैकअप करना है इसलिए हम पीडीएफ के साथ जा रहे हैं, लेकिन आप लोग को बिना पीडीएफ का पढ़ना है तो आप लोग ग्यारह बजे आ सकते हैं पढ़ने के लिए। कितना बजे? ग्यारह नहीं, हाँ ग्यारह से एक, ग्यारह बजे से ग्यारह ए एम से एक पी एम तक, वन पी एम तक क्या होता है, सेम क्लास होती है। आज से वहां शुरू होने वाला है, क्या शुरू होने वाला है, दिल्ली सल्तनत। दिल्ली सल्तनत शुरू होने वाला है, ठीक है। तो दिल्ली सल्तनत वहां से होगा, और वहां पे पीडीएफ में बच्चों ने कहा है कि आपको जो आता है बोर्ड पे लिख के बताओ, जाने दो पीडीएफ को। तो ठीक है, पीडीएफ तो टेलीग्राम पे दे ही देते हैं। चलिए फिर शुरू करते हैं, ठीक है, क्लासेस को। क्लासेस शुरू करें। अभी वैदिक काल होगा। अब मेरा तबीयत ज़्यादा ठीक हुआ नहीं है, अब मैं प्राइवेट कर रहा हूँ, नहीं हाँ चैट को, और हम लोग तेज़ी से करते हैं। एक दो क्लास आप लोग पीडीएफ पे झेल लीजिए। क्यों झेलना है पीडीएफ पे? क्योंकि हम लोग को बैकअप करना है। उसके बाद आप लोग जैसा बोलेंगे, जैसा ग्यारह बजे का क्लास होता है, प्राइवेट हो गया चैट, अब आप लोग का चैट सिर्फ हम देख पाएंगे, ठीक है।
एक चीज हम देखे हैं कि जैसे प्राइवेट करते हैं ना हर बैच में, मतलब आप लोग का बैच में नहीं, बच्चे कम फिर मैसेज करते हैं, मतलब मैसेज में हमको दिखाना नहीं होता है, किसी और के लिए भी मैसेज होता है, ताकि बाकी बोले देखो देखो वो कितना अच्छा लिखता है कमेंट में। सर तो जवाब भी नहीं दे पाते हैं, वो इतना शानदार लिखता है। अरे ग्यारह बजे यहीं पर क्लास होता है भाई मेरे, आपके ऐप पर ही गुड़िया, ग्यारह बजे, और सेम ही क्लास होता है। आप चाहे तो रिवीजन के रूप में रख सकते हैं इस क्लास को, कि उस क्लास को ज्वाइन कर लेते हैं, आगे आगे चलेंगे और पीछे से इसको रिवीजन करते चलेंगे, एक ही चीज दो दो बार पढ़ेंगे एक पैसा में ना। वैदिक पीरियड, चलिए तो वैदिक पीरियड के बारे में क्या पढ़ेंगे आप लोग? सबसे पहले तो नोट्स लिखने का, राजधानी कुमारी, सुनिए नोट्स लिखने का टाइम। अभी एक दो क्लास हम सिर्फ पीडीएफ से पढ़ा देते हैं, इसके पीछे बाबू रीजन है कि हम लोग पीछे चल रहे हैं, फिर टाइम पे खत्म नहीं हो पाएगा, ठीक। तो नोट्स लिखने का जरूरत नहीं है, अभी आप समझ लीजिए, और सब कुछ पीडीएफ में दिया हुआ है, बस एक दो क्लास, ठीक है। कितना क्लास? बस एक दो क्लास, ठीक है। शुरू करें। देखिए आर्यों के बारे में जो सबसे पहला क्वेश्चन है कि आर्य आए कहाँ से थे, क्योंकि आर्य भारत के मूल निवासी नहीं थे। हालांकि कुछ लोग तो डिबेट करते हैं कि आर्य मूल निवासी थे भारत के, लेकिन ये बात सही है कि आर्य भारत के मूल निवासी नहीं थे, आर्य कहीं से आए थे भारत में, ठीक। कहाँ से आए थे? तो अभी के लिए याद रखिए कि बहुत सारे विद्वानों ने अलग-अलग दिया है तर्क कि आर्य कहाँ से आए हैं, जिसमें आप लोग के एग्जाम में जो पूछेगा वो एक ही आदमी का नाम पूछेगा, मैक्स मूलर का नाम, ठीक है। अभी लिखना नहीं है, मैक्स मूलर का नाम। मैक्स मूलर ने क्या कहा कि आर्य कहाँ से आए? सेंट्रल एशिया से आए हैं, मध्य एशिया से आए हैं। सेंट्रल एशिया मतलब मध्य एशिया से आए हैं। मध्य एशिया में अभी वर्तमान में पांच देश है, इन्हीं पांचों में से किसी एक देश से या इसी क्षेत्र से आए हैं, ठीक। अच्छा, कल का पीडीएफ नहीं आया था टेलीग्राम पे? ठीक है, भेज देंगे आज, भेज देंगे। अरे वो बता दीजिए कौन सा है जी, कुछ लोग लिख रहे हैं कि कोई ग्रुप है क्या, उस पर एक्स्ट्रा कुछ नोट्स होता है तो भेज देते हैं बच्चों को, और क्या, ठीक है। सुनिए, अब सेंट्रल एशिया से आए थे आ, कौन? तो आर्यन सेंट्रल एशिया से आए थे। सेंट्रल एशिया में भी पांच देश है। ज्योग्राफी के ख्याल से आप लोग को पांचों देश का नाम याद होना चाहिए। क्या क्या नाम है? यही पांचों देश जो सोवियत यूनियन से अलग हुए थे, सोवियत रूस से अलग हुए थे, काइंड ऑफ कह सकते हैं, यूएसएसआर से अलग हुए थे। तो अच्छा प्राइवेट चैट में कैसे बताएं? अरे बाप रे बाप, आप लोग का रीजनिंग बड़ा स्ट्रांग है जी। पब्लिक है, प्राइवेट चैट <laughs> बहुत खतरनाक रीजनिंग है आप लोग का, मानना पड़ेगा। <laughs> हम बोले बता दीजिए, मैसेज आया प्राइवेट चैट में कैसे बताएं? गजब डेवलप किस्म का दिमाग है <laughs> जो भी लिखे थे, ठीक है। सुनिए अब आगे क्या था, मैक्स मूलर ने बताया सेंट्रल एशिया। सेंट्रल एशिया में भी पांच देश हैं, कौन कौन है एक बार सुन लीजिए, वैसे आप लोगों को पता होगा, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान और एक ताजिकिस्तान, ये पांचों देश है। हालांकि एक नाम आप लोग और याद रखिएगा जिन्होंने कहा था कि आर्य कहाँ से आए, साइबेरिया से आए। आर्य साइबेरिया से आए हैं, आर्य साइबेरिया से आए हैं, ठीक है। हिंदी आप लोग को दिख नहीं रहा होगा तो मैं इंग्लिश कर लेता हूँ, टेंशन ना लीजिए। आर्य कहाँ से आए, साइबेरिया से आए हैं। बस सुन लीजिए, क्योंकि इस पर आपको लिखना नहीं है, नोट्स नहीं बनाना है। वो व्यक्ति कौन थे? वो व्यक्ति थे महान स्वतंत्रता सेनानी। कौन थे? B G T. B G T कौन है? बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक। एक सेकंड, चलिए हम बोले केपी सर को हिस्ट्री पढ़ाने को। चलिए अब चैट प्राइवेट हो गया, ओके। सुनिए अब अब आप लोग ध्यान से पढ़िए। ये थे बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने क्या कहा ये समझने के लिए, क्योंकि क्वेश्चन आता है कि किसने आर्यों के आगमन के बारे में बात किया है, बस इतना ही सवाल आता है, किस स्वतंत्रता सेनानी ने आर्यों के आगमन के बारे में बात किया है। तो आर्यों के आगमन के बारे में जो बात हुआ है, ये देखिए, ये जो नक्शा है ये मैक्स मूलर का है। मैक्स मूलर कह रहे हैं कि आर्य यहाँ से आए हैं, लेकिन जो बाल गंगाधर तिलक थे, बाल गंगाधर तिलक ने क्या कहा, बाल गंगाधर तिलक ने कहा कि नहीं, आर्य आए हैं साइबेरिया से। कहाँ से आए हैं? साइबेरिया से आए हैं, ठीक। आर्य कहाँ से आए हैं? साइबेरिया से आए हैं। अब सुनिए आगे, चैट प्राइवेट है, अब चैट आप लोग मत कीजिएगा। उनके पीछे उनके जो तर्क थे, एक दो तर्क सुन लीजिए बस, उसके बाद आप लोग को पूरा का पूरा नोट्स यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। और हाँ, नोट्स से हम लोग ये आज का क्लास बस करेंगे ताकि आज हम जल्दी से वैदिक काल खत्म कर सकें। क्यों? क्योंकि हमको बैकअप करना है। उसके बाद हम लोग व्हाइट पीपीटी पे पढ़ेंगे, जैसे पढ़ते हैं ग्यारह बजे से, ठीक है। बस चूंकि क्लास ऑलरेडी दो दिन का लेट है हम लोग, इसी वजह से उसको बैकअप कर रहे हैं बस। आर्य साइबेरिया से आए, बाल गंगाधर तिलक ने कहा। इसके पीछे तिलक के तर्क क्या थे? दो तर्क थे। आर्यों ने एक जगह लिखा है वैदिक ग्रंथ में कि सुदूर उत्तर में जाने पर रात में भी सूर्य सूर्य दिखता है, वहां पे मध्य रात्रि में भी सूर्य दिखता है। तो आप लोग को पता है, ज्योग्राफी में आप लोगों ने पढ़ा होगा केपी सर से क्या, कि ध्रुव पर, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव पे छह माह का दिन और छह माह का रात होता है, ठीक है, यही पढ़े होंगे। तो वहां पे जब छह माह का दिन हो रहा होगा तो मध्य रात्रि का जब समय हो रहा होगा तब भी सूर्य सूर्य दिखेगा, एक नहीं दिख रहा, कोई बात नहीं है, अभी बस दो सेकंड आप लोग वेट कर लीजिए। तो ये बाल गंगाधर तिलक का कहना था कि जब आर्यों ने अपने ग्रंथ में लिखा है कि सुदूर उत्तर में जाने पे रात में भी सूर्य दिखता है, जिसका मतलब वो लोग उत्तरी ध्रुव के क्षेत्र से आए होंगे, साइबेरियाई क्षेत्र से आए होंगे। एक और तर्क उन्होंने दिया कि साइबेरिया में एक देवी की पूजा होती है, उस देवी का नाम है उषा देवी, और उसे साइबेरिया के लोग भोर की देवी कहते हैं। हाँ हाँ, इंग्लिश में भी दे देंगे, अभी रुकी जाइए, दिखा देते हैं अभी आप लोग को। भोर की देवी कहते हैं, सुबह की देवी कहते हैं, और हम लोग भी यहाँ सुबह को उषा काल बोलते हैं, उत्तर भारत में भी लोग सुबह को उषा काल बोलते हैं। तो इससे जाहिर होता है कि साइबेरिया से आए थे, पर इनके तर्कों को मान्यता नहीं मिली हुई है बाल गंगाधर तिलक को। लेकिन आप लोग को एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बस एक बात याद रखना है कि बाल गंगाधर तिलक ने, अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बस एक लाइन, कि बाल गंगाधर तिलक ने भी बात किया है आर्यों के आगमन के बारे में, बस इतना सा। बाकी आर्य कहाँ से आए उस पर एक आदमी जिसकी बात सबको ही मानते हैं वो है प्रोफेसर मैक्स मूलर। ये नाम मत भूलिएगा, अब तो दिख रहा होगा के विचारों से कि आर्य कहाँ से आए हैं, मध्य एशिया से आए हैं। आर्य कहाँ से आए? मध्य एशिया से आए, ठीक। <clears throat> अब आर्य जब आए भारत में तो सबसे पहले ये लोग कहाँ गए? सप्त सैंधव क्षेत्रों में। इस क्षेत्र में सबसे पहले आए, सप्त सैंधव क्षेत्रों में। सप्त सैंधव क्षेत्रों में सबसे पहले आर्य आके आ, क्या हुए, सेटल डाउन हुए। और ये सप्त सैंधव क्षेत्र कौन सा है? एक सिंधु नदी और उसकी पांच सहायक नदी। सिंधु और उसकी पांचों सहायक नदी का नाम आप लोग जानते हैं, तो सिंधु और उसकी पांचों सहायक नदी का नाम क्या है? और एक और सरस्वती नदी उसमें ऐड कर लीजिए, ठीक है। सिंधु, सरस्वती, बाकी सब कुछ है, सतलज है, व्यास है, रावी है, झेलम है और चिनाब है। और ये जो नाम है, ये नाम आप लोग को याद रखना होगा, सतुद्री मतलब सतलज। क्यों? क्योंकि जब आर्य आए थे तो इन सभी नदियों का नाम इसने अपनी ग्रंथों में लिखा था, आर्यों ने अपने ग्रंथों में लिखा इन सभी नदियों का नाम, पर सतलज नहीं लिखा, सतुद्री लिखा। यही धीरे धीरे सतलज बन गया। व्यास नदी को विपाशा लिखा, ठीक है, झेलम को वितस्ता लिखा, पुरुषनी लिखा रावी नदी को, और अस्कनी लिखा चिनाब नदी को। अभी जिसे हम चिनाब कहते हैं, आर्य उसे अस्कनी कहते थे। समझने का कोई मतलब नहीं है, बस इसको याद कर लीजिए। पूछता है सिंधु और सरस्वती को तो सिंधु और सरस्वती लिखा, लेकिन बाकी सभी नदियों को अलग अलग नाम दिए। तो ये सारे नाम आपको याद करने होंगे, प्राचीन नाम हालांकि हमने दे दिया। अब रही बात इंग्लिश वालों, तो इंग्लिश का भी दिया हुआ है, टेंशन ना लीजिए। जैसे हिंदी का नोट जैसे खत्म होता है तो इंग्लिश शुरू हो जाता है। देखिए, most of the scholars professor Max Muller's view that Aryans were originally from Central Asia. या जैसे देखिए नदी इंडस, सरस्वती, शतुद्री, सतलज, विपाशा, व्यास, पुरुषनी, रावी, वितस्ता, झेलम एंड अस्कनी, चेनाब। तो इंग्लिश वाले आप लोग टेंशन मत लीजिए, ठीक है। ये वाला पेज खत्म हो गया। हम इस पेज से इसलिए पढ़ा रहे हैं आज आज भर, क्योंकि हम लोग को बैकअप करना है ताकि जल्दी से खत्म हो जाए।
याद करने के लिए आपको बार बार थोड़ा सा आ, करना होगा। अभी हम ना थोड़ा कमेंट कम देख रहे थे, आप लोग कमेंट नहीं ही देखिए ना, क्योंकि अगर हम कमेंट में फंस जाएँगे फिर इधर नहीं हो पाएगा। अब एक शब्द है ब्रह्मर्षि देश। इन लोगों ने गंगा और यमुना के दोआब क्षेत्र को ब्रह्मर्षि देश कहा। दोआब क्षेत्र किसको कहते हैं? दो नदियों के बीच के क्षेत्र को। तो ये गंगा बह रही है और यहाँ से भी यमुना निकल रही है और यहाँ प्रयागराज इलाहाबाद में आके यमुना मिल जाती है, गंगा और यमुना से। इस क्षेत्र में जब आर्य आए किसके? यमुना और गंगा के बीच में, इस इसे क्या कहते हैं? दोआब कहते हैं। दोआब, दोआब कहाँ से बना? दो, दो मतलब दो नदी और आब मतलब पानी, पानी की दो धारा के बीच। आब का मतलब पानी होता है। आप लोग सुने होंगे ना आब ए जमजम, जो हज के लिए जाते हैं यात्री, वो वहाँ जमजम का पानी उनके लिए बहुत पवित्र होता है, जैसे हिंदुओं के लिए गंगा का पानी। तो आब ए जमजम, जमजम का आब, जमजम का पानी। तो आब का मतलब क्या होता है? पानी होता है। तो दो आब, दो नदियों के बीच का क्षेत्र, इसे क्या कहा नाम दिया? ब्रह्मर्षि देश का नाम दिया। बस सिंपल इतना याद रखना है। गंगा यमुना के बीच के क्षेत्रों को क्या नाम दिया? ब्रह्मर्षि देश। पूछा हुआ सवाल है, ठीक है। हाँ, उर्दू भाषा नहीं है, ये अरबी भाषा है, अरबी भाषा है, ठीक है, अरबी है। आब मतलब पानी, ठीक है, ओके। आ, उसके बाद अगला, कालांतर में ये धीरे धीरे क्या हुए, संपूर्ण उत्तर भारत में बस गए। शुरुआत में तो इधर से जब आए थे तो प्रारंभ में इसी सब संदर्भ क्षेत्र में सेटल डाउन हुए। आगे चल के ये गंगा यमुना के दोआब के क्षेत्रों में सेटल डाउन हुए, तो इसको क्या नाम दे दिया इन्होंने? ब्रह्मर्षि देश नाम दे दिया। फिर धीरे धीरे ये पूरा उत्तर भारत में जो है सेटल डाउन हो गए, ठीक है। जब पूरे उत्तर भारत में सेटल डाउन हो गए, तब इस पूरे उत्तर भारत के लिए जो इन्होंने नाम दिया आर्यावर्त नाम दिया। तो भारत का जब एक नाम कहते हैं आप आर्यावर्त, तो दरअसल वो क्या है? वो सिर्फ उत्तर भारत को व्यक्त करता है। हालाँकि बाद में धीरे धीरे हो गया, भारत के लिए नाम रूढ़ हो गया आर्यावर्त, लेकिन प्रारंभ में आर्यावर्त का मतलब था जहां जहां आर्य सेटल डाउन हुए हैं, और आर्य सेटल डाउन हुए थे पूरे नॉर्थ इंडिया के क्षेत्रों में। दक्षिण भारत के क्षेत्रों में आर्य सेटल डाउन नहीं हुए थे। क्यों? क्योंकि दक्षिण भारत में ऑलरेडी द्रविड़ पहले से सेटल डाउन थे, द्रविड़, ठीक। अब कुछ और फैक्चुअल इंफॉर्मेशन देखिए, यहाँ पे सिर्फ फैक्चुअल, क्योंकि आप लोग में कॉन्सेप्ट से आता भी कमी है। तो वैदिक संहिताओं में कितनी नदियों का वर्णन है? इकतीस नदियों का याद रखेंगे, और एक नदी सूक्त है। याद रखिएगा कि जो प्राचीन जितने भी धर्म हुए हैं, प्राचीन जितनी भी सभ्यताएँ हुई हैं, उसमें प्रकृति को बहुत महत्व दिया गया है, ठीक है। जैसे प्रकृति को देवता का रूप दे दिया गया है, पवन देव अलग है, अग्नि देव अलग है ना, जंगल की देवी अलग है, नदी भी एक देवी है ना, गंगा माँ। तो ये हर पूरी दुनिया में हर जगह रहा है। जो प्राचीन सभ्यताएं, परंपरागत सभ्यताएं हैं, चाहे आप जैसे कि अभी फारस की जो प्राचीन सभ्यताएं, ईरान का क्या था, पारसी धर्म है। अब तो वहाँ पारसी खत्म हो गया, जब पूरा ईरान जो है इस्लामाइज्ड हो गया तो पारसी लोग वहां से पलायन कर गए, और अभी जो पारसी थोड़े बहुत बचे हुए हैं मुट्ठी भर, वो भारत में है। तो उनका जब आप धार्मिक देखेंगे ना, तो वहां भी अग्नि को देवता का दर्जा दिया गया। तो प्राचीन धर्म जितना भी है, सभी जगह प्रकृति को क्या किया गया, काफी महत्वपूर्ण स्थान मिला है। तो वैदिक संहिताओं में 31 नदियों का उल्लेख है और एक अलग से नदी सूक्त है, यानी नदियों के महत्व को दर्शाने वाला एक अलग ग्रंथ है नदी सूक्त। उसमें कितनी नदियों का वर्णन है, 25 नदियों का उल्लेख है। नदी ऋग्वेद, हाँ सॉरी, ऋग्वेद में 25 नदियों का उल्लेख है और 21 नदियों का उल्लेख है नदी सूक्त में। नदी सूक्त ऋग्वेद का भाग है। तो याद रखिएगा तीन चीज यहाँ पे, तीनों से सवाल आ चुका है। पूरी वैदिक संहिताएं जितना भी है, चार वैदिक ग्रंथ हैं, तो सारा वैदिक ग्रंथ मिला करके कितनी नदियों का वर्णन आर्यों ने किया है, 31 नदियों का। खाली ऋग्वेद में कितनी नदियों का वर्णन किया है, सिर्फ ऋग्वेद में और किसी में नहीं, 25 नदियों का। और ऋग्वेद का नदी सूक्त जिसमें सिर्फ नदी के महत्व को बताया गया है, तो कितनी नदियों का वर्णन किया है, 21 नदियों का। ठीक है, इसको कैसे याद रखेंगे हम लोग, तो याद रखिएगा कैसे, तो हिंदू परंपरा में 21 का महत्व बहुत है, 11, 21, 51, इस सब का महत्व बहुत अधिक है। तो जब नदी सूक्त की बात होती है तो 21 नदी है, और जब पूरे ग्रंथ का बात होता है तो 10 जोड़ दीजिए, 31 नदी है। ठीक है, और सिर्फ ऋग्वेद में इसको याद कर लीजिए 25 नदी, हालांकि याद रह जाएगा 25। ठीक है, तो इस तरह से। सर मेरी प्रॉब्लम को देखिए ना, इंग्लिश पीडीएफ से पढ़ाइए। अच्छा, इंग्लिश पीडीएफ से पढ़ाना है। फिर जानते हैं एक दो बच्चे के बाद ना, मतलब इंग्लिश में आप लोग वैसे अभी मेरे पास यहाँ लगभग साढ़े तीन चार सौ बच्चे हैं, मैं इंग्लिश पीडीएफ से पढ़ा दूंगा। ठीक है, एक काम करते हैं, हम एक दो बार बीच बीच में इंग्लिश में बोल भी देंगे, लेकिन हमको पूरा उम्मीद है कि लगभग जो साढ़े तीन चार सौ बच्चे हैं उसमें से चालीस से पचास ही होंगे इंग्लिश बैकग्राउंड के। अच्छा, हम पीडीएफ से पढ़ा रहे हैं अभी, एक दो के बाद पीडीएफ से पढ़ाना बंद कर देंगे, फिर हम सादा पेज पे पढ़ाएंगे। तो चालीस पचास और बाकी सबको हिंदी लगेगा पे प्रॉब्लम होगा, क्योंकि हमको पता है ना रेशियो यही होगा कि साढ़े तीन सौ में पचास इंग्लिश और तीन सौ हिंदी। तो हम अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख लेके चल रहे हैं। देखिए आने लगा कमेंट बहुत सारा, सर हिंदी हिंदी हिंदी, कुछ इंग्लिश भी लिख रहे हैं, लेकिन सब हिंदी चल रहा है और हिंदी तो हम इंग्लिश में कुछ बोल देते हैं ताकि आप लोग को समस्या ना हो, क्योंकि देखिए क्लास तो आपका भी है, मैं समझ रहा हूँ। तो ऋग्वेदा ने 21 नदियों को डिस्क्राइब किया है, 21 नदियों के बारे में लिखा है।
और टोटल जो वैदिक संहिता है, संहिता को क्या बोलेंगे? वैदिक कोड। संहिता का तो कोड ही होता है। तो टोटल जो वैदिक लिटरेचर है, ऐसे समझ लीजिए कि जो है टोटल वैदिक लिटरेचर में कितनी नदियों के बारे में, ये तो समझना आसान है। 21 नदियों का उल्लेख किया है, 21 नदी का नाम लिखा है। और जो नदी सूक्त है, नदी सूक्त को इंग्लिश में नदी सूक्त ही लिखना होगा, उसमें कितनी नदियां हैं? 21 नदियां हैं। और ऋग्वेदा में कितनी नदियां हैं? 25 नदियां हैं। सिंपल सी बात है, बस इतना ही पूछता है आपको। तो अगर पूछेगा ऋग्वेद में कितना नदी है तो 31 गलत हो जाएगा, 21 गलत हो जाएगा, 25 हो जाएगा सही। पूछेगा नदी सूक्त में कितनी नदियां हैं तो 21 सही हो जाएगा, बाकी सब गलत हो जाएगा। ठीक, अब देखिए most important river of this time, इस समय का ऑन वैदिक एज, यानी वैदिक एज का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिवर था वो कौन सा था? सिंधु था। कहाँ गया सिंधु जी? सिंधु था। तो मोस्ट जो इंपॉर्टेंट रिवर है वैदिक काल का, ऋग्वैदिक काल का, वो कौन सा है? सिंधु है। और मोस्ट जो सेक्रेड रिवर है, ठीक है, सबसे पवित्र नदी है, वो सबसे पवित्र नदी कौन सी है? तो सबसे पवित्र नदी है आ, ये सरस्वती। ठीक है, तो सबसे पवित्र नदी सरस्वती है और सबसे महत्वपूर्ण नदी सिंधु है। महत्वपूर्ण नदी सिंधु है और सबसे अधिक पवित्र नदी क्या है? सरस्वती है। इसके लिए कुछ शब्द आए हैं, वो लिखने का जरूरत नहीं है अभी के लिए, आप लोग समझ लीजिए क्योंकि सब कुछ लिखा हुआ है, अभी हम दे देंगे इसको। तो जो सबसे क्या बोलते हैं इसको, पवित्र नदी है सरस्वती है, और इसके लिए इसको देवीत्मा, नदीत्मा, मातेत्मा कहा गया है। देवीत्मा मतलब देवियों की माँ, यानी देवताओं की भी माँ है ये। मातेत्मा यानी माओ की माँ है, नानी माँ है। और नदीत्मा नदियों की माँ है। तो इसको इंग्लिश में तो यही लिखना पड़ेगा, देवीत्मा, मातेत्मा, नदीत्मा ना। तो most sacred river Vedic age का सरस्वती और most important river Vedic age का सिंधु, बस खत्म। ठीक, आपको अब इंग्लिश में, तो इंग्लिश में भी सेम है। ठीक है, सप्त सैंधव क्षेत्र में ये हुआ, सप्त, ये तो हो चुका है। अगला क्या था कि जो दोआब रीजन है गंगा एंड यमुना का, उसको क्या बोला जाता था? ब्रह्मर्षि देश बोला जाता था। ठीक है, in course of time Aryan expanded in the whole of the North India which is called Aryavart. ठीक है, there are 31 river mention in Vedic codes और वैदिक लिटरेचर, जो भी करना हो वैदिक संहिता, out of which 25 rivers have been mention in Rigveda, only 21 rivers have been described in the Nadi Sukta. Nadi Sukta का नदी सूक्त ही होगा ऑफ ऋग्वेदा। तो एक और क्वेश्चन यहाँ पे कि नदी सूक्त किस वेद का भाग है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। तो ऋग्वेद का नदी सूक्त भाग है। Indus has been described as the most important river. Indus क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट रिवर है ऑफ दिस पीरियड, इस समय का। While Saraswati is considered to be the most sacred river which is called, which is also known as Devitma, Matetma and Naditma. हो गया इंग्लिश।
ठीक है, चलिए ये हम लोग कर लिए। अब आगे देखते हैं। तो एक दो बार पूछता है कि जो गंगा नदी है, क्योंकि गंगा नदी अभी की सबसे सेक्रेड रिवर अगर आपसे पूछा जाए तो चूंकि सरस्वती तो विलुप्त हो चुकी है, तो गंगा नदी अभी सबसे पवित्र नदी है। तो गंगा नदी का ऋग्वेद में कितना बार वर्णन है? तो गंगा नदी का तीन बार वर्णन है। इंग्लिश वाला भी हम लोग देख लेंगे लास्ट में, ठीक है। और हाँ, ये जो पीडीएफ से पढ़ रहे हैं, बस आज ही बार पीडीएफ से पढ़ रहे हैं, कल से मैं व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाऊंगा, क्योंकि हमको जल्दीबाजी खत्म करना है ये वाला, ठीक है। एक दूसरा चीज एक और है कि ऋग्वेद में क्या है, मुंजवंत कहा गया है हिमालय की चोटियों को, ये भी मैंने लिख दिया है। हिमालय पर्वत और इसकी चोटियों को क्या कहा गया, मुजवंत, मुंजवंत नहीं मुजवंत कहा गया है, ठीक है। और ऋग्वेद में गंगा नदी का एक बार उल्लेख है, जबकि यमुना का तीन बार उल्लेख है। उल्टा बोल दिए थे हम शायद, गंगा नदी का तीन बार बोल दिए थे। तो गंगा का एक बार उल्लेख है, यमुना का तीन बार उल्लेख है, ये पूछा हुआ सवाल है। बस इतना सा ही तो इसको याद करना है। और इंग्लिश में तो आसानी है ना कि रिवर गंगा को कितना बार डिस्क्राइब किया गया है, एक ही बार, once, and Yamuna has been taken thrice, ठीक है। Himalaya mountain and one on its peak Munjwant have also been mention. अब इस किस पर्वत चोटी के बारे में नहीं, किस चोटी के बारे में मुंजवंत कहा गया पता नहीं। एवरेस्ट को कहा गया है, नंदा देवी को कहा गया है ना, नंगा पर्वत को कहा गया है। चलिए ये तो हो गया। अब देखिए ये चीज हम लोग पहले ही देख चुके हैं, लेकिन ये दिया हुआ है हिंदी और इंग्लिश दोनों में, आप लोग चाहे तो याद कर लीजिएगा, बहुत आसान है। बस प्राचीन नाम है और इधर आधुनिक नाम है। प्राचीन नाम क्या है और आधुनिक नाम रावी, सतलज, चिनाब, झेलम, ब्यास, काबुल, गंडक, कुर्रम, सिंधु, इसमें से याद कर लीजिएगा। दो चार बार पढ़िएगा याद हो जाएगा, ऐसा क्या ही है, इतना क्या मुश्किल है। इंग्लिश में भी दिया हुआ है तो आप लोग इस तरह से याद कर लीजिएगा, ठीक है। सामाजिक व्यवस्था, <clears throat> ऋग्वैदिक काल का सामाजिक व्यवस्था। हम्म, ऋग्वैदिक काल का सामाजिक व्यवस्था सबसे पहले तो ऋग्वेद में मातृसत्तात्मक नहीं बल्कि पितृसत्तात्मक समाज था। इसमें पुरुषों का महत्व बहुत अधिक था, ठीक है। और उस समय क्या अभी भी परिवार सबसे छोटी इकाई जो समाज की होती थी परिवार ही होती थी, आधारभूत इकाई परिवार ही होती थी, कुल होता था जिसके मुखिया पिता होते थे। स्वाभाविक है जब पितृसत्तात्मक समाज होगा तो परिवार का मुखिया कौन होगा, पिता होगा। यही समाज अगर मातृसत्तात्मक होता तो परिवार का मुखिया कौन होती, माता होती, ठीक है। तो पिता को क्या कहा जाता था, कलन कहा जाता था। कलन, पिता के लिए क्या शब्द होता था, परिवार के मुखिया के लिए कलन शब्द का यूज होता था। मैं भी कभी एग्जाम में पूछ दे कि कलन जो है क्या है। और ऋग्वैदिक काल में संयुक्त परिवार की प्रथा प्रचलित थी। हालांकि संयुक्त परिवार की प्रथा तो अभी भी थी। उन्नीस दो हजार ग्यारह की जनगणना जो लेटेस्ट जनगणना रिपोर्ट है उसके अनुसार हमारे पास जो संयुक्त परिवार है वो 48% परिवार संयुक्त परिवार है और 52% परिवार एकल परिवार है। <clears throat> हालांकि तेजी से घट रहा है ये आंकड़ा ना।
सभी रिश्तों के लिए, खास करके दादा दादी, नाना नानी, पोता पोती, सबके लिए एक ही शब्द यूज़ होता था, नृप। अब इसमें हम क्या समझाएँ बताइए आप लोग कि नृप शब्द का इस्तेमाल किया जाता था। नृप, नृप मतलब दादा दादी, नाना नानी, पोता पोती, सब नृप था ना। जैसे आंटी का मतलब इंग्लिश में क्या होता है, चाची भी होता है, मौसी भी होता है, मामी भी होता है, सबके लिए इंग्लिश में एक शब्द है आंटी ना, या आंट बोल देते हैं। ऋग्वेद के दसवें मंडल में किस चीज का वर्णन है, तो आ, क्या बोलते हैं, पुरुष सूक्त का वर्णन है। ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त, और पुरुष सूक्त इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि पुरुष सूक्त में एक बात कही गई है कि विराट पुरुष के ही अलग-अलग शरीर के अंगों से अलग-अलग जातियों का उद्भव हुआ है। ऋग्वेद का दसवें मंडल में पुरुष सूक्त है और पुरुष सूक्त में क्या कहा गया है कि विराट पुरुष के मुख से ब्राह्मण की उत्पत्ति हुई है, बाजू से क्षत्रिय की उत्पत्ति हुई है, उदर से या पेट से किसी की किसकी उत्पत्ति हुई है, वैश्यों की उत्पत्ति हुई है, और पैर से शूद्रों की उत्पत्ति हुई है। यहीं से मतलब एक स्थिति खराब होने का बात है, हो गया है कि देखो शूद्र को पैर से उत्पत्ति दिखाया है जबकि मुख से ब्राह्मणों की उत्पत्ति। हालाँकि ऋग्वैदिक काल में जाति व्यवस्था कठोर नहीं हुआ था, लोग इंटरचेंज कर सकते थे जाति। कैसे? तो जो पढ़ने लिखने में आगे बढ़ गया वो ब्राह्मण है, उसी का अपना भाई पढ़ना लिखना नहीं जानता है, व्यापार करना नहीं जानता है, बहादुर नहीं है क्षत्रिय की तरह, तो वो सबकी सेवा करेगा, वो शूद्र है। ठीक है, बस ये सिस्टम था, यानी ये चेंज होता था। लेकिन बाद में धीरे धीरे ये रूढ़ हो गया, ये जन्म आधारित हो गया, जो ब्राह्मण है उसका बेटा ब्राह्मण है ना। इसके अनुसार विराट पुरुष के मुख से ब्राह्मण, क्षत्रिय और भुजाओं से वैश्य, सॉरी भुजाओं से क्षत्रिय, वैश्य जांघों से एवं शूद्र पैरों से, ठीक है, उत्पत्ति होती थी। उसके बाद स्त्रियों की स्थिति तो बहुत अच्छी थी, ठीक है, यज्ञ वज्ञ में भाग लेती थी, आप लोग को पता ही है। उसके बाद क्या था, एक पत्नीत्व था, विवाह प्रचलित था, यानी एक पुरुष एक ही, बहु विवाह थी नहीं, मतलब कोई कुरीति नहीं था जो बाद में हमारे समाज में आके दिखने लगता है, ठीक है। कन्या के लिए क्या शब्द का इस्तेमाल हुआ है, वहतु शब्द का उल्लेख हुआ है। वहतु शब्द, सॉरी, कन्या को दिया जाने वाला दहेज के लिए, जो दहेज में यूज होता है, दहेज प्रथा थी नहीं, पर विवाह के इसमें कन्या को जो उपहार दिया जाता था उसके लिए क्या था, वहतु शब्द का। शिक्षा सबके लिए ओपन था। ऋग्वेद में कुछ विदुषी महिलाओं का जिक्र है, नाम याद रखने का जरूरत उतना नहीं है, लेकिन हाँ एक लोपामुद्रा का और एक अपाला का नाम याद रख लीजिएगा, क्योंकि ये दोनों मैंने देखा है एग्जाम में। तो लोपामुद्रा, घोषा सिक्ता, अपाला, विश्ववरा, ये सब विदुषी स्त्रियां थी। इनफैक्ट की लोपामुद्रा ने तो कुछ श्लोक भी लिखे हैं वेदों के, बाद में देखिए उसी वेदों को पढ़ने से महिलाओं को वंचित कर दिया गया। मतलब सोच के देखिए, इसी को तो कुरीति कहते हैं कि जिस वेद के श्लोक लिखे महिलाओं ने, मतलब पूरा वेद नहीं लिखा पर जो कुछ श्लोक लिखे महिलाओं ने, उसी वेद को महिलाओं को पढ़ने से वंचित कैसे किया जा सकता है, इसी को कुरीति कहते हैं ना। एक और शब्द याद रखिएगा, आजीवन अविवाहित रहने वाली कन्या को अमाज कहते थे। जिस जो निर्णय लेती थी कि हम कभी शादी नहीं करेंगे, उसको क्या कहा जाता था, अमाज कहा जाता था। तो इस वाले में आप लोग को अगर याद करने के लिए मैं कह दूं कि एक दो चीज जो नहीं भूलिएगा, एक वहतु नहीं भूलिएगा, वहतु दहेज समझ लीजिए जो कन्या को दिया जाता था।
और एक अमाज मत भूलिएगा, बाकी भूल जाइएगा कोई दिक्कत नहीं है। आप ही लोग बोले थे ना कि याद नहीं रहता है, ठीक है। <clears throat> English भी आगे चल मिल जाएगा। इसमें समाज में दो प्रकार के विवाह प्रचलित थे, एक अनुलोम विवाह, एक जो है प्रतिलोम विवाह। उतना याद नहीं, दो ही चीज याद रखिए बस, अनुलोम विवाह और प्रतिलोम विवाह दो तरह का। अब विवाह के अंदर क्या था वो हम दिख दे दिए हैं, लेकिन इसको याद करने का जरूरत नहीं है। अनुलोम विवाह का मतलब उच्च कुल का पुरुष हो, निम्न कुल की महिला हो, और प्रतिलोम विवाह ठीक उल्टा, उच्च कुल की महिला हो, निम्न कुल का पुरुष हो, इसको प्रतिलोम विवाह कहा गया है। बस इतना याद नहीं रखना है, याद रखना है अनुलोम विवाह और प्रतिलोम विवाह दो विवाह के लिए शब्द प्रचलित थे, ठीक है। <clears throat> अनुलोम और प्रतिलोम। इसके बाद इस समय के डॉक्टर के लिए जो शब्द होता था यूज, वो भीषण शब्द होता था यूज, याद रखिएगा तो याद रख लीजिए, ठीक है। और मृतकों को प्रायः अग्नि में जलाया जाता था, कभी-कभी दफनाया भी जाता था, यानी दोनों प्रथा प्रचलित था। ऐसे तो आमतौर पे अग्नि में जला दिया जाता था, लेकिन कभी-कभी दफनाया जाता था। आज भी वैसे दोनों प्रथा प्रचलित है, है ना। मतलब ये नहीं कह रहे कि हिंदू जलाते हैं मुस्लिम दफनाते हैं, इसलिए दोनों प्रथा प्रचलित है। हिंदुओं में, हिंदुओं में आप देखे होंगे अगर यदि बचपन में किसी की मृत्यु हो जाती है, बहुत छोटे में, एक साल का बच्चा, दो साल का बच्चा है, बाई चांस अगर छह माह का है, अगर यदि उसकी मृत्यु हो गई तो उसे दफनाते हैं, जलाते नहीं है ना। हाँ बहुत फास्ट पढ़ा रहे हैं निक्की, थोड़ा स्लो कर लें क्या? हम सोच रहे थे आज इसको खत्म ही कर देते हैं, लेकिन अगर आप लोग को ज़्यादा लग रहा है तो मैं खत्म नहीं करूंगा, तो फिर मैं एकदम स्लो हो जाऊंगा, समझा समझा के आगे बढ़ूंगा। अरे अंजलि, स्क्रीनशॉट का कोई दिक्कत ही नहीं है, इशारा अभी देंगे पांच मिनट के अंदर आप लोग को, पांच मिनट के अंदर ये सब पांच मिनट के अंदर आप लोग को मिल जाएगा। पांच मिनट मतलब क्लास खत्म होने के बाद पांच मिनट के अंदर। आप लोग मस्त से बैठ के सुनिए ना आज भर, कल से लिखवाने का काम करेंगे हम, क्योंकि कल से जो होगा ना व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाएंगे, क्योंकि बच्चे पसंद नहीं करते हैं इस पे पढ़ना, लेकिन आज चूंकि हमको थोड़ा बैकअप करना है इसीलिए। अब इंग्लिश में सेम चीज दिया हुआ है, ऋग्वैदिक सोसाइटी वाज पेट्रियार्कल ना, हेड ऑफ द फैमिली को क्लान कहते थे, कलन, ज्वाइंट फैमिली सिस्टम था, नप्त्री सबके लिए यूज होता था, grandfather, grandmother, grandson, granddaughter सबके लिए एक ही शब्द यूज होता था, ठीक है। और पुरुष सूक्त में डिस्क्राइब किया गया है किसके बारे में, फोर वर्ण्स के बारे में, और पुरुष सूक्त कहाँ है, तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में है। फोर वर्णास, वर्ण व्यवस्था थी, जाति व्यवस्था नहीं थी। जाति व्यवस्था यही जब उत्तर वैदिक काल में जन्म आधारित थी, वर्ण व्यवस्था जन्म आधारित व्यवस्था में तब्दील हो गई, तब इसे क्या कहा गया, जाति व्यवस्था कहा गया, कास्ट सिस्टम कहा गया। तो ऋग्वेद में दरअसल वर्ण सिस्टम था ना, वर्ण सिस्टम था, यही बन गया कास्ट सिस्टम जब ये जन्म आधारित बन गया। उसके बाद according to the Brahmins, according to this Brahman were born from the mouth of the Virat Purush, Kshatriya from arms, Vaishya from thighs and Shudra from feet. Simple है।
चलिए अगला, एजुकेशन का जो दरवाजा था सबके लिए ओपन था ना, और इस काल में कुछ हमें दिखती है लर्न वुमन, जैसे लोपामुद्रा, घोषा, सिकता, अपाला। इंग्लिश वालों के लिए मैं दिखा रहा हूँ ताकि इंग्लिश वाले ये ना रहे, हिंदी वाले आराम से देख चुके हैं सारा चीज। और जो गर्ल्स को दिया जाता था, जो गर्ल्स अनमैरिड रहने का डिसीजन लेती थी कि वो जीवन भर अनमैरिड रहेगी, उसको अमाज कहा जाता था। ठीक है, हो जाएगा, और तो कुछ है नहीं। दो विवाह था, प्रतिलोम विवाह और अनुलोम विवाह। अनुलोम प्रतिलोम को अनुलोम प्रतिलोम ही याद रखिए, ज्यादा बेहतर रहेगा। ठीक है, डॉक्टर के लिए ऋग्वैदिक वैद्य के लिए क्या यूज होता था शब्द? भिषज शब्द यूज होता था। बस इतना याद रख लीजिए, हो जाएगा इतना। राजनीतिक सिस्टम कैसा था? राजनीतिक सिस्टम में कुछ सिस्टम को याद कर लीजिए, ठीक है। यह समाज कबीलाई समाज था, कबीलों में बटा हुआ था। आप लोग जब पढ़ेंगे ना हम लोग महाजनपद, तब देखेंगे कि ऋग्वेद में कुछ कबीले थे जो दूर दूर पे अपना कबीला रहता था, ठीक। यहाँ पे मान लीजिए दस परिवार है, यहाँ पे बारह परिवार है, यहाँ पे पंद्रह परिवार है, ठीक है, इस तरह से रहता था। अगर ये कबीला थोड़ा ज्यादा ताकतवर हो गया तो ये कबीला क्या करता था, इसको जीत के इसको अपने अधिकार क्षेत्र में ले आता था, और फिर इसको भी जीत के इसको अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया, ठीक। तो अब कबीला क्या बन गया, बड़ा कबीला बन गया। तो बड़ा कबीला को क्या कहने लगे हम लोग, धीरे धीरे जनपद कहलाने लगा। ये बड़ा कबीला क्या कहलाने लगा, जनपद कहलाने लगा। और इस तरह के फिर कई सारे जनपद बन गए, कई सारे, जिसने आसपास के कबीलों को जीत करके जनपद बन गया कई सारा। फिर एक जनपद उठ खड़ा हुआ और इसने आस पड़ोस के सभी जनपदों को जीत लिया, तब ये क्या बन गया, तब बन गया ये महाजनपद। और बौद्ध धर्म में अंगुत्तर निकाय में उत्तर भारत में वही पूरे कितने महाजनपद हैं, आगे चल के बने सोलह महाजनपद। और इन सोलह महाजनपद में से, इस सोलह महाजनपद जब बने तो उसमें से एक जनपद ने क्या किया, बाकी सारे जनपद को जीत लिया, लगभग सारे जनपद को जीत लिया। तब वो क्या बन गया, वो बन गया साम्राज्य। और ऐसा कौन सा जन महाजनपद था जिसने सबको जीत लिया और पहला साम्राज्य बन गया भारत का, वो था मगध, जिसके बारे में अलग से पढ़ेंगे हम लोग। तो ये ऋग्वैदिक काल से ही मगध साम्राज्य के उत्कर्ष की कहानी शुरू होती है कि ऋग्वैदिक काल कबीलाई व्यवस्था में था, छोटे छोटे कबीले दूर दूर में रहते थे। धीरे धीरे कबीलों ने एक दूसरे को जीत के अपना कबीला का आकार बड़ा करने लगा, और जब ज्यादा बड़ा हो गया उसको जनपद कहते हैं, कहने लगे। जब जनपद बड़ा होने लगा, यानी आपस में एक दूसरे जनपद को जीत करके अपना आकार बड़ा करने लगा, तब वो क्या बन गया, महाजनपद बन गया। ऐसे कितने महाजनपद बने, सोलह महाजनपद। और जब सोलह महाजनपद में से एक जनपद उठा, महाजनपद उठा मगध, और उसने सभी जनपदों को जीत लिया, तब वो क्या बन गया, महाजनपद साम्राज्य बन गया। ठीक है, कैसे लिखें सर, हम लिख रहे हैं, नहीं लिखिए, आज भर छोड़ दीजिए, कल से लिखिए, कल से हम लिखाएंगे, आप लोग चिंता मत कीजिए, कल से हम लिखाएंगे, प्रॉपर लिखाएंगे। जैसे हम ग्यारह से एक के बीच पढ़ाते हैं ना, ठीक वैसे ही आप लोग को भी पढ़ाएंगे। कबीले के राजा को गोप कहा जाता था। एक दो तीन जल्दी जल्दी हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। आर्यों को पांच पंचजन्य भी कहा जाता है। पंचजन क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये पांच कबीलों में विभक्त थे। पूरा आर्य पांच कबीलों में विभक्त था, इसी वजह से पांच जन्य कहते थे। पांचों कबीले का नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, एक दो बार पढ़ लीजिए ताकि कभी आ जाए तो फिर भूलिए नहीं, हालांकि याद रखने की जरूरत नहीं। अनु दुहु पुरु तुर्वसु यदु, हालांकि रिदमिक है, अगर आप थोड़ा सा एक दो चार बार रट लेंगे तो हो जाएगा। अनु दुहु पुरु तुर्वसु यदु, भले आपको याद ना रहे लेकिन एग्जाम में माइंड क्लिक कर जाएगा, ठीक है। ये चीज तो हम लोग पहले देख चुके हैं। ग्राम था, इसका कुछ हद नहीं। ग्राम के प्रमुख को ग्रामीणी कहा जाता है, इसको याद रखना कोई बहुत मुश्किल बात नहीं है। राजनीतिक स्थिति में, तो राजनीतिक स्थिति में क्या याद रखेंगे? कबीलाई व्यवस्था था। उसके बाद क्या था? कबीले का एक राजा होता था जिसे क्या कहते थे? गोप कहते थे कबीले के राजा को। आर्य टोटल पांच कबीलों में बटा हुआ था, इसलिए इसे पंचजन्य कहते हैं ना। और पांचों कबीले का क्या नाम था? अनु दुहु पुरु तुर्वसु और एक क्या था जी? एक था यदु, ठीक है। अनु दुहु पुरु तुर्वसु और यदु था। उसके अलावे गांव का जो हेड होता था उसे ग्रामीणी कहते हैं, घर के हेड को गृहपति कहते हैं, वो तो आज भी कहते हैं। और है क्या? बहुत है जी, इतना याद करिएगा आप लोग, ज्यादा नहीं हो गया ना? सर इसका टाइम टेबल क्या था? अतीक राज, वैदिक काल महाजनपद से ठीक पहले का, ढाई हजार साल पहले लगभग। क्लास की क्या टाइमिंग है सर? अच्छा क्लास की टाइमिंग पूछ रहे हैं अभिषेक, अच्छा वो दूसरा था। अ, क्लास की टाइमिंग है देखिए सात से आठ आप लोग का है। पता नहीं आज हम उत्तर वैदिक खत्म कर पाएंगे कि नहीं, वैदिक खत्म करके छोड़ देंगे, कल उत्तर वैदिक करेंगे ए एम पर। और अभी आप ही लोग का बैच चल रहा है, आज से वहां दिल्ली सल्तनत शुरू होने वाला है, वो कब है जी? ग्यारह से एक पी एम, ठीक है, ग्यारह A M to one P M. चलिए देखिए कोई नहीं, जितना ही खत्म करते हैं और क्या टेंशन क्या लेना है। तो अरे नहीं वाईटी पर नहीं है भाई, मेरे वाईटी पर नहीं है, इसी पर है, ऐप पर ही है, ऐप पर है, ऐप पर है, वाईटी पे नहीं है, ऐप पर। आप लोग में से कई बच्चे तो आते हैं, आप में से कई लोग तो आते हैं ना, मैं पब्लिक कर रहा हूं, आप लोग जरा बताइए तो कैसे ज्वाइन करेंगे, जो लोग भी आते हैं पब्लिक है बता दीजिए तो। कहाँ क्लास चलता है लिखा हुआ है, शो नहीं करता है, हम लोग को नोटिफिकेशन नहीं आता है। लाइव रहिए सर, कोई बता दीजिए कैसे ज्वाइन करते हैं आप लोग, मैं फ़िलहाल चलता हूँ। बता दीजिए, आप में से कोई आता है क्या? सुनिए, कई गांवों को मिला करके विष बनता था, बस इतना याद रखिए, विष मतलब जहर नहीं, विष। कई गांवों को मिला करके विष बनता था और कई विष को मिला करके जन बनता था, ठीक है। नोटिफिकेशन नहीं आता है, नोटिफिकेशन नहीं आता है। अरे कोई बता दो भाई। 4.0 वाले ज्वाइन कर सकते हैं। अच्छा, मतलब आप लोग सब ज्वाइन नहीं कर सकते हैं, 4.0 वाले ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ, ऐप में पता नहीं चलता है। ठीक है, तब तो फिर रहने देते हैं। ठीक है, फिर छोड़ दिए, मैंने प्राइवेट कर दिया है, समझ गए। देखिए ये आप लोग का जो बैच है ना, ये बैच है 4.0 वाला और वो जो है 1.0 वाला है, उसमें थोड़ा लेट हो गया है तो उन लोग को दो घंटा दे दिया गया है ताकि जल्दी जल्दी खत्म हो सके। पहले तो उन लोग का तीन घंटा था, फिर हम लोगों ने हटा करके दो घंटा कर दिया कि बच्चे को हार्ड हो जाएगा। ठीक है, विष से जन बनता था, छोड़ दीजिए इसको, जाने दीजिए। और आ, उसके बाद एक याद रखिएगा दस राज युद्ध के बारे में, दस राज युद्ध के बारे में, जिसमें दस राजा लड़ा था। एक तरफ था कौन, तो एक तरफ था राजा सुदास और दूसरी तरफ पाँच आर्यों के कबीले थे और पाँच अनार्यों के कबीले थे। ठीक है, और ये लड़ाई कहाँ हुई थी? रावी नदी के तट पर हुआ था। ये वाला बहुत बार सवाल पूछा है, तो ये याद कर लीजिएगा। मुझे ना समझ में नहीं आ रहा है कि आप लोग को अगर समझाने लगूं तो बहुत लंबा चलेगा, इसलिए सीधा सीधा मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टिक लगा देता हूँ। आज भर आप लोग बर्दाश्त कीजिए। अब दसराज युद्ध, दसराज युद्ध का वर्णन है। दसराज युद्ध कहाँ होता है? तो रावी नदी के तट पर होता है। दसराज युद्ध में जो राजा था, एक तरफ कौन था? राजा सुदास था। कहाँ गया सुदास? सुदास था। और दूसरी तरफ दस राजा थे। दस में से कौन था? पाँच आर्य के कबीले थे जो अभी हम लोग देखे थे, और पाँच अनार्य के कबीले थे। और इसमें ठीक है, आ, पाँच आर्य थे, पाँच अनार्य थे। पाँच आर्य में से पाँच कबीले हम बता चुके हैं, पाँच अनार्य उसको भूल जाइए, बस इतना याद रखिए। दसराज युद्ध किस नदी के तट पे हुआ था? तो पुरुषनी नदी के तट पे हुआ था। पुरुषनी नदी को उस वक्त क्या कहते थे? रावी कहते थे, लिखा हुआ होगा पुरुषनी रावी दोनों। बस इतना याद रखिए, दसराज युद्ध किस नदी के तट पे हुआ था? रावी नदी, पुरुषनी नदी। एक तरफ राजा सुदास था, दूसरी तरफ दस और राजा थे। ठीक है, इस युद्ध में सुदास की विजय हुई थी, खत्म बात है। इस वक्त का जो शासन प्रणाली था राजतंत्रात्मक शासन प्रणाली था और साथ ही गणतंत्रात्मक भी था, यानी राजतंत्रात्मक भी था और गणतंत्रात्मक भी था, दोनों का मिक्सचर था इस समय। ठीक है, इस समय की कुछ जनतांत्रिक संस्थाओं में से दो संस्थाएँ तो बिल्कुल मत भूलिएगा, सभा और समिति को। एक विदथ भी था, ये जनतंत्रात्मक समस्या था। ये दोनों क्या करता था? सभा समिति राजा को सलाह देता था। सलाह देने के लिए सभा समिति, ऐसे सुने तो है ही सभा समिति का नाम।
सभा श्रेष्ठ लोगों की संस्था थी, श्रेष्ठ और संभ्रांत लोग, यानी गाँव के बड़े बुज़ुर्ग लोग मिलकर के सभा का निर्माण करते थे और गाँव के सभी लोग मिलकर के, सामान्य जन सब मिलकर के किसका निर्माण करता था? समिति का निर्माण करता था, जबकि समिति सामान्य जनता का प्रतिनिधित्व करती थी। यानी गणमान्य लोग सभा बनाते थे और सामान्य लोग समिति बनाता था, ठीक है? उसके बाद और कुछ है कि नहीं? समिति केंद्रीय राजनीतिक संस्था कराती थी जो राजा की नियुक्ति पदच्युत करती थी, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, ये याद रखिएगा, स्त्रियों की स्थिति कैसी थी? तो सभा समिति में वो भाग ले सकती थी। उत्तर वैदिक काल में हम लोग जब जाएँगे तब पढ़ेंगे कि सभा और समिति में भाग लेने से मना कर दिया गया महिलाओं को, इसीलिए यहाँ लिखा हुआ है कि वैदिक काल में सभा और समिति में भाग ले सकती थी। हाँ, सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है, बिल्कुल सही अभिषेक, ठीक है। बलि एक प्रकार का कर था जो प्रजा द्वारा स्वेच्छा से राजा को दिया जाता था। बलि क्या था? एक प्रकार का कर था जो राजा को दिया जाता था स्वेच्छा से कि मेरा इतना उत्पादन हुआ है, ये रख लीजिए आप दस किलो, सौ किलो हम उपजाए थे अनाज इस बार, तो दस किलो आप रख लीजिए। यानी बलि क्या है? कर है। तो पूछा हुआ सवाल है कि बलि क्या है ऋग्वैदिक काल में? कर है, आभूषण है, दंड देने की प्रथा है या पद है, मंत्री पद है। तो बलि क्या है? एक टैक्स है, ठीक है। ऋग्वेद में राजा को गोप्ता जनस्य कहा गया है। गोप्ता जनस्य का मतलब होता है कबीले का रक्षा करने वाला, कबीले का संरक्षक, कबीले का रक्षा करने वाला। तो राजा को क्या कहा गया है? गोप्ता जनस्य। राजा के लिए जो शब्द आया है ऋग्वेद में वो है गोप्ता जनस। इसका मतलब होता है कबीले का रक्षा करने वाला, ऐसा व्यक्ति जो कबीले की रक्षा करे। उसके बाद ये सारे चीजें मैंने इंग्लिश में दे दी है। Rigvedic society was based on tribal system, tribal system पर बेस्ड था। There was a king of the clan who was called Gop. Gop कहते थे राजा को, वही आगे चल के गोप्ता जनस्य बन गया, ठीक है। और Aryans also has been called Panchajanya. क्यों कहा जाता था पांच पंचजन्य आर्यन को? क्योंकि ये पाँच कबीलों से मिलकर बना था और ये पाँचों कबीले कौन था? अनु, दुहु, पुरु, तुर्वसु और यदु, ठीक है। The basic basis of the state in the Rigvedic period was the clan, family था, बेसिक स्ट्रक्चर तो फैमिली था। और ये फैमिली क्या था आप लोगों को पता है, संयुक्त परिवार परंपरा था, गृहपति कहलाता था, ये तो हो ही जाएगा, ठीक है। और कुछ है दसराज युद्ध के बारे में, दसराज वॉर ये याद रख लीजिएगा, रिवर पुरुषनी या रावी के तट पर हुआ था। एक तरफ सुदास था और दूसरे तरफ कौन था? पाँच नॉन आर्यन और पाँच आर्यन था। पाँच आर्यन का नाम आप लोग याद रखिए, पाँच नॉन आर्यन याद नहीं रखना है, कोई भी हो सकता है, उसका डिटेलिंग नहीं किया हुआ है। इसमें राजा सुदास क्या हुआ था? जीत गया था, ठीक है। उसके बाद जो इसका एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन था पाँच भाग में था। सबसे पहले कुल था, यानी सबसे छोटा कुल है, उससे बड़ा ग्राम है, ग्राम में कई कुल लोग रहते थे और कई ग्राम मिलके विश्व बनता था, कई विश्व मिलके जन बनता था और कई जन मिलके राष्ट्र बनता था। तो ये आप लोग से अगर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर कभी पूछे तो जैसे कि कई ब्लॉक्स मिलके ज़िले बनते हैं, कई ज़िले मिलकर के राज्य बनते हैं, कई राज्य मिलकर राष्ट्र बनता है आज के लिए, या कई गाँव परिवार मिलके गाँव बनता है, कई गाँव मिलके ब्लॉक बनता है, कई ब्लॉक मिलकर के जिला बनता है, कई जिला मिलकर राज्य बनता है और फिर राष्ट्र बनता है। वही चीज़ है, कई कुल मिला तो ग्राम बना, कई ग्राम मिले तो विश्व बने, कई विश्व साथ में मिलके जन बनाते थे, कई जन साथ में मिलके राष्ट्र बनाते थे। ठीक है, ये राष्ट्र मतलब आज का राष्ट्र नहीं हुआ करता था, लेकिन उस वक्त का सबसे बड़ा राजनीतिक इकाई राष्ट्र हुआ करता था। मोनार्कियल सिस्टम था, जानते ही अभी हम लोग पढ़े ही थे, मोनार्कियल सिस्टम था, but as well as republican system भी, रिपब्लिक सिस्टम भी मौजूद था। ठीक है, और रिपब्लिक सिस्टम का जो प्रमाण है वो है सभा, समिति और विधत के रूप में। सभा हम लोग देख चुके हैं, इलीट लोगों की संस्था थी और समिति कॉमन लोगों की ना। सभा एंड समिति were the advisory body of the king, राजा को सलाह देता था, यानी राजा एनोनिमस डिसीजन नहीं लेता था। ठीक है, the sabha was the body of the elite while samiti represented the common people. अभी हम लोग देख चुके थे कि सभा विशिष्ट लोगों की संस्था थी, यानी इलीट लोगों की संस्था थी, और कॉमन पीपल्स की संस्था कौन थी? समिति थी। ठीक है, तो इंग्लिश में भी दिया हुआ है, आप लोग टेंशन मत लीजिए। बलि क्या था? एक प्रकार का टैक्स था, इसको याद रख लीजिएगा कि बलि क्या था, टैक्स था। दो चार चीजें याद रखना है, ज्यादा याद रखना नहीं है, भले दिया हुआ है बहुत ज्यादा, लेकिन याद ज्यादा रखना नहीं है। ये खत्म होगा कि नहीं आज? आर्थिक स्थिति, धार्मिक स्थिति, उसके बाद उत्तर वैदिक काल। ठीक है, चलिए हम आर्थिक और धार्मिक स्थिति करा देते हैं। ठीक है, आर्थिक स्थिति और धार्मिक स्थिति कर लेते हैं, उसके बाद छोड़ देते हैं, या कल से ही कर देंगे ताकि लिख भी लेंगे, क्योंकि समय हो गया, पांच मिनट में मुझे क्लास छोड़ना ही है। दस मिनट पहले छोड़ना होता है क्लास, ताकि दूसरे सर आते हैं ना। <clears throat> सर मेरा कमेंट नहीं पढ़ते हैं मनीता, पढ़िए, बताइए क्या कमेंट क्या है मनीता, एक बार आप मैसेज कीजिए मनीता, मैं आपका मैसेज देख लेता हूँ। वैदिक समय तो बता दिए अरविंद, नहीं सुनते हैं। अरे मनीता आप कमेंट बताइए एक सेकंड, आप लोग थोड़ा कमेंट कम कीजिएगा तो मनीता का कमेंट देख लेते हैं हम। कहाँ आया मनीता आपका कमेंट? सिर्फ मेरा कमेंट नहीं देखते हैं। पीडीएफ कैसे से लिखना भी है ना, पीडीएफ अगर मिल जाएगा तो क्यों लिखना, उसी में टिक आउट कर लीजिएगा ना। ठीक है, हो जाएगा।
या तो आप कमेंट नहीं किए, या तो ये लोग बाकी लोग इतने तेजी से कमेंट करते हैं ना कि उड़ जाता है कमेंट, बहुत तेजी से निकल जाता है। चलिए एक सवाल फिर आया भाई, अरे भाई मेरे वैदिक पीरियड बताए तो आज से, अच्छा आज से नहीं बताना है, बीसी बताना है क्या? तो सुनिए, पंद्रह सौ बीसी, बीसी मतलब बिफोर क्राइस्ट, पंद्रह बीसी लिख रहा है, पंद्रह सौ बीसी से पांच सौ बीसी तक, ये अगर यदि हम बीसी बीसी में चला तो ठीक है। और आज से ढाई हजार साल पहले का जो पीरियड था, जो बताए थे पहले भी, वो था वैदिक पीरियड। तो आज से ढाई हजार साल पहले, दो हजार अभी चल रहा है दो हजार बाईस, और पांच सौ बीसी और जोड़ दीजिए, ढाई हजार हो गया। जिनका भी कमेंट था वो देख लीजिए, ठीक है। अरे पांच मिनट में अभी डाल देंगे पीडीएफ, अभी भेज देंगे, अभी भेज देंगे पीडीएफ। आप लोग का, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा ऐप से ही, मैं ऐप पे अभी भेज देता हूँ पीडीएफ। और ये सुनिए एक बात और, एक बात और, अ, अभी हम पीडीएफ जो भेज देंगे तो पूरा भेज देंगे, मतलब आर ई के साथ साथ, अ, उत्तर वैदिक भी भेज देंगे, तो आप लोग उत्तर वैदिक भी पढ़िए, ठीक है। उत्तर वैदिक के बारे में भी पढ़ लीजिएगा आप लोग, कल हम उत्तर वैदिक के बारे में थोड़ा डिटेल से पढ़ा देंगे, ठीक है। कल थोड़ा, कल से हम लोग अलग तरीके से पढ़ेंगे। कल से हम लोग क्या करेंगे, पीडीएफ सामने नहीं रहेगा, मैं व्हाइट बोर्ड पे पढ़ा दूंगा, इंग-, हिंदी में लिख दूंगा, इंग्लिश वालों को लिखा दूंगा, हिंदी में लिख दूंगा, इंग्लिश वालों को लिखा दूंगा, ठीक है। कल से जब देखते हैं हम लोग, प्रॉब्लम नहीं होगा उतना ज्यादा, ठीक है, कल से नहीं होगा। अरे ठीक है यार, टेलीग्राम पे भी दे देंगे, क्या ऐसा इशू है, ठीक है। बाय एवरीवन। अब वैसे भी मुझे दो मिनट बचा है, मुझे अभी करना ही होगा। अभी मैं पीडीएफ डाउनलोड अभी अपलोड कर देता हूँ, ठीक है फिर, ठीक है, बाय।